शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
हे इक्का बादशाह बेगम, अगर तुम लोगों का आशीर्वाद हो तो दुनिया मेरी गुलाम। ओम गुलामायन महा, ओम दशायन महा, ओम अट्ठायन महा, ओम शक्यायन महा, ओम भूर्भुव स्वाहा। शिट, ये क्या इस तरह की है? ऐसा कुर्ता पहनकर जाऊंगा तो लोग इस बादशाह को गुलाम समझेंगे। कहाँ है मेरी सड़ी हुई बेगम? जानकी, ए जानकी,
क्या है, क्यों चिल्ला रहे हो?
सवेरे सवेरे मेरा मूड खराब कर दिया। तुझे कुछ अकल शर्म हया है क्या नहीं? मैं तेरा पति हूं और पति बादशाह होता है, बादशाह।
सारी जिंदगी पति होने का ढोंस जमाते रहे, आज तक बाजार से चाय की पत्ती तो खरीद कर ला नहीं सके।
बकवास बंद कर। इस कुर्ते को इस्त्री क्यों नहीं की?
ये ये स्त्री नहीं तो क्या है?
ये इस्त्री है, ये इस्त्री है। मुझे कड़क इस्त्री चाहिए, कड़क।
अच्छा, कड़क स्त्री।
हाँ,
उसके लिए कपड़ों को चावल की कांजी में डुबोना पड़ता है। यहाँ घर में खाने को चावल तो है नहीं, कांजी में कहाँ से डालूंगी?
खाने को चावल नहीं? पहले क्यों नहीं बताया? वो साली बुढ़ी शांति खाने पीने का सामान क्यों नहीं लाई?
लाई हूँ। बेशरम कामचोर निकम्मे लाई हूँ,
पाए लागू भाभी जी, जीती रहो भाभी जी। भगवान तुम्हारा साया हमारे सर पर ताश की पत्तों की तरह सजा कर रखे।
ताकि मरते दम तक तू मुफ्त की खाता।
तेरा मेरा कव्वाली का मुकाबला चल रहा है क्या? मैं मैं कर रही है, अपना खा रही दूसरे के पेट पे लात मार रही है। चुपचाप बैठ। अम्मा
तुझे भी सुबह सुबह यही घर मिलता है मांगने को? कहीं और जाके भीख नहीं मांग सकता था? निकम्मे पेटू।
क्या माँ, गाली तो गरम गरम दे रही हो, चावल बासी दे रही हो। ऐसा चावल चूहे नहीं खाते, तू मेरे खिला रही हो।
अरे चाचा, तू कहीं का महाराजा नहीं, भिखारी है भिखारी।
तो क्या हुआ? इस संसार को चलाने के लिए राजा और भिखारी दोनों जरूरी हैं। राजा टैक्स लेता है तो भिखारी भीख लेता है। राजा महल में राज करता है तो भिखारी तुम्हारे दरवाजे पे आके फरियाद करता है। राजा इंसाफ करता है तो भिखारी बासी खाना साफ करता है। तुम्हारे दरवाजे पे आके अगर मैं भीख मांगता हूँ ना तो तुम मेरे पे एहसान नहीं करती हो, मैं एहसान करता हूँ, मालूम?
हाँ तो जा, आज के बाद मत आना मेरे दरवाजे पर।
तो नहीं आऊंगा। पुलिस वाले की बीवी तो धौंस जमाती है क्या? वर्दी वाले भिखारी की बीवी।
क्या बोला?
हाँ फिर तू क्या समझती है गांव में तेरा एक दरवाजा जहां भीख मिलती है? पचास दरवाजे हैं जहां पे लोग भीख देने के लिए भिखारियों की तरह लाइन लगा के खड़े रहते हैं और आवाज लगाते हैं, भीखो भिखारी, हाँ मालिक भीख ले जाओ, मालूम? जाओ भगवान तुम्हारा भला करे, इसका कोई चांस नहीं है। अम्मा
अबे तानसेन की भिखारी औलाद, इधर आ जा।
बोलो माई बाप।
आ गया माई बाप, Thank you.
बैठ जा। अरे हे,
झटका क्यों खा गए? मेरी ब्यूटी से जल गए क्या?
अबे डामर, मेरी बराबरी में आकर बैठता है।
हाँ?
जानता है तुझमें और मुझमें कितना फर्क है?
हाँ जानता हूँ ना, मुझे भीख मांगने के लिए दर दर पे जाना पड़ता है, आपको घर में बैठे ही भीख मिल जाती है।
हाँ फिर क्या बोला?
नहीं नहीं मैं नहीं बोलता हूँ, सारा जमाना यही कहता है।
फिर आए?
आजकल तो स्कूल में बच्चों को भी यही पढ़ाया जा रहा है।
ए, लात मारूंगा।
नहीं नहीं नहीं, नहीं मेरे कपड़े खराब हो जाएंगे, पिछले महीने पहने मैंने।
ए, भिखारी की तरह नीचे बैठ, चल। छी, पायल कहीं का।
सच कहा है किसी ने, जिंदगी एक तराजू की तरह है, जो वजनी है वो नीचे चले जाते हैं, जो हल्के हैं वो ऊपर चले जाते हैं।
क्या? ए, बकवास बंद कर, चल शो कर। कितना कमाया कितना कमाया?
आपसे तो ज्यादा कमा लेता हूं।
एक दिन तुझे इतना मारूंगा ना कि तू अम्मा बाबा पुकारना भूल जाएगा।
क्या पुकारना भूल जाएगा?
अम्मा बाबा भूल जाएगा।
अभी रोटी नहीं पकी, बाद में आना बाबा।
<laughs> नहीं भाई, मैं भीख नहीं मांग रहा हूं, ये भीख मांगने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। गुरु तुम्हारी आवाज बहुत अच्छी, चलो ना कल से साथ में भीख मांगते हैं। मत मांगो, मेरा क्या है।
गधी कहीं की साली।
गुरु वो देखो,
क्या है? ओ हो हो, अबे हट।
किसी फिल्म की हीरोइन लग रही है। अपने गांव में किसी फिल्म की शूटिंग चल रही है क्या?
पता नहीं यार।
मेरी बचपन से तमन्ना थी कि मैं फिल्म का हीरो बनूं।
क्या तू
गुरु इसकी मेरी जोड़ी कैसी रहेगी?
उसकी और तेरी <laughs> जैसे बगले और कौवे की होती है ना वैसे।
मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं मेरी बात कर रहा हूं।
पिताजी। <laughs>
<laughs> तेरे को।
ए, क्या आपको बोल रही है, मुझे थोड़ी बोल रही है। ए,
पिताजी कौन है तू?
मैं तुम्हारी इकलौती लाडली बेटी नेहा।
आ,
क्या हुआ पिताजी?
अरे नेहा तू <laughs> तू शहर जाकर अपने आप को कितना बदल लिया है? <laughs>
माँ कहाँ है?
अंदर है, अंदर, जा जा जा। ए, रसोई घर में।
दस सेकंड में कितने सारे सपने देख डाले, सब मिट्टी में मिल गए।
ए बंदर, मंकी, इस गेटअप में कैसा दिख रहा हूं?
कहाँ दिख रहा हूं?
क्यों?
ऐसा लगता अंधेरे ने गॉगल पहना हुआ है।
अरे हट!
गुरु चलते टाइम आपकी टांगें हिलती हैं।
अरे जरा दूर रह जा यार,
कितना पीछे रहा हूं?
बदबू आ रही है।
नमस्ते मालिक।
नमस्ते। ए, इधर आओ, नजदीक आओ।
जी मालिक।
है? जानता नहीं हम कौन हैं?
जी आप प्रधान बाबू के होने वाले ससुर हैं।
और ससुर के सामने सर पर पगड़ी बांधकर घूम रहा है, तुझे शर्म नहीं आती? पगड़ी उतार, कमर में लपेट ले, चल हट।
राम राम मालिक।
हरामखोर, चर्बी चढ़ गई है, इतने बड़े आदमी का अपमान करता है।
नहीं मालिक।
नहीं मालिक के बच्चे, आ? तुझे नहीं मालूम कि हम गांव के प्रधान रवि बाबू के होने वाले ससुर है, और उनके सामने तेरी ये मजाल कि सर की पगड़ी खोलकर कमर में बांध ली।
हाँ हाँ मालिक। मालिक, आपने कल्लू को मारकर पगड़ी कमर से बांधने के लिए कहा था, इसीलिए किया।
लेकिन जब तक हम थप्पड़ नहीं मारते, हुक्म नहीं देते, गाली नहीं देते, पगड़ी सर पर ही होनी चाहिए। बांध पगड़े, रात को भी बांध के रखना, नहीं तो सर काट दूंगा। जा।
तो वैसे
अबे जानवर,
ये बड़े भाई
ये छाता तू किसके लिए पकड़े हुए है?
अपने लिए है?
अच्छा, क्या ये छाता हमने तुझे भीख में दिया हुआ है?
नहीं सरकार, इंसान जो चीज खुद भीख में लाता है वो दूसरों को भीख में कैसे दे सकता है?
फिर बकवास।
आ, आ, नहीं नहीं, आ, माना नहीं, माना नहीं। देखिए ये आपकी शान के खिलाफ है। आप कौन है? आप राजा हैं, बड़े आदमी हैं, मैं आपका वजीर हूँ, इसलिए मारामारी बंद। मारने का काम मेरा। अगर आज के बाद आपको भी मारना होगा ना तो मैं मारूंगा।
ओहो,
अब देखिए मैं कैसे गोल खिलाता हूँ। Follow me.
ओ,
नमस्ते मालिक।
हॉल्ट! पतली जात के मोटे जानवर, हरामखोर, तूने इनको क्या समझ रखा है? ये कोई जलील है, लुच्चे हैं, लफंगे हैं, कुत्ते हैं, गधे हैं, कौन है?
हाँ? कितनी गालियां दे रहा है फिर?
गाली नहीं दे रहा हूं, मैं आपकी तारीफ कर रहा हूं, इसको याद दिला रहा हूं कि आप इस गांव के प्रधान के होने वाले ससुर हैं और इसने आपके सामने कमर के नीचे कपड़ा बांधा हुआ है।
ओ,
हरामखोर, निकाल इसको।
अरे नहीं नहीं, रहने दे रहने दे।
आप ठहरिए महाराज। ओ हो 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 हो।
अरे बाप रे, अरे सत्यानाश हो जाए तेरा। ये देख क्या क्या दिखा रहा है। अरे अरे नहीं,
आ, करीब आके देखा। और एक बात याद रखना, मरते दम तक इसी हालत में हर रोज सुबह इनके पास जाना, सुबह, दोपहर, शाम और रात इनको सलाम करना एक एक घंटे तक।
अरे बाप रे,
खुश महाराज?
हरामखोर, ठहर जा, कमीने, भिखारी की औलाद, ठहर साले। हाँ,
चलो हटो, पहले काम की बात करो।
अरे काम ही की तो बात करने आया हूँ। मेरी ईट की रानी, जब तू एक आध दिन मिलती नहीं है ना, तो मैं रात भर तेरी याद में सोते रहता हूँ और सपनों में जागते रहता हूँ। तू एक काम करना, मुझे हर दिन इस कुएं के पास मिलते रहना। हाँ? हम दोनों मिलकर मेंढीकोट और पेटीकोट खेलेंगे।
चलो हटो, हमेशा अपना गंदा मतलब लेके आ जाते हो। पहले ये बताओ मेरे काम का क्या हुआ?
तेरा कौन सा काम?
मेरा कौन सा काम?
हाँ?
तुमने मुझसे नहीं कहा था कि मुझे पांच एकड़ जमीन लेके दोगे और उसमें एक बोरिंग पंप भी लगा के दोगे? कहाँ है वो सब?
Boring boring pump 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 तो तैयार है, सिर्फ मैं जमीन ढूंढ रहा हूँ। जैसी जमीन मिल जाएगी ना, मैं पंप फिट करवा दूंगा।
गुस्सा क्यों होती है? ए देख, मैंने तेरे लिए शहर से रेशमी साड़ी और हलवा लाया हूँ। तू जल्दी से मेरे सामने साड़ी पहन ले, फिर हम दोनों मिलकर हलवा खाएंगे।
मुझे नहीं चाहिए ये सब।
अरे पहन लेना।
गांव के प्रधान जी नहीं आए, मैं आया हूं।
अरे बाप रे, अरे सत्यानाश हो तेरा, मेरी तो जान निकल गई।
अभी कहां निकली है? अभी तो शुरू किया है।
तू किस लिए आया है?
वो शैतान की गाड़ी का पेट्रोल लाया हूं।
अरे सीधे से बोलना, शराब लाया है।
एक ही बात,
शराब पिएगी?
मैं नहीं पीती, मुझे देर हो रही है,
अरे तू हलवा तो खा के जाना।
मैं जाती हूँ।
अरे साड़ी तो पहन के जा।
मैं पहन लूं?
तू इतनी जल्दी काहे को आया?
इतनी जल्दी?
हाँ?
तीन घंटे के बाद मैं आया हूं। तीन घंटे में तो इंडियन पिक्चर खत्म हो जाती है इंडियन न्यूज के साथ में। तुम्हारी पिक्चर लंबी है क्या? या रील में कचरा आ गया?
अरे तेरी तो।
आ, पाँव पाँव हवा में रोक लीजिए, हो सके तो दूसरा भी हवा में उठा लीजिए।
क्यों,
आपकी बर्बादी का टाइम आ रहा है, वो देखिए।
कहां से? अरे बाप रे, कहां?
मैं चलता हूं आपके लिए भीख में कफन मांगने।
अरे साले भिखारी।
अरे कहां नहीं तो रखी थी गुरु, तुमने मेरी वो देखी?
क्या देखी? देखता नहीं मैं खाना खा रहा हूं? दूर खड़ा हो जा।
तो मैं कौन सा तुम्हारे खाने के साथ तुम्हारे पेट में जा रहा हूं? अपनी थाली देख रहा हूं। तुमने मेरी थाली देखी है क्या?
थाली?
हाँ।
तेरी गंदी बदबूदार भिखारी की थाली मैं देखूं?
बहुत अच्छे। चोर के घर में चोरी तो सुना था, पर फकीर के झोले में चोरी मैं पहली मर्तबा देख रहा हूं।
बकवास बंद कर।
बकवास नहीं कर रहा हूं, अर्ज कर रहा हूं। पहले आपको मेरे साये से भी नफरत थी,
वो तो आज भी है।
भिखारी बनना आपको पसंद नहीं था,
तो कौन बनना चाहता है भिखारी? भिखारी साला।
तो फिर ये भिखारी की थाली में खाना क्यों खा रहे हो?
ये तेरी थाली है?
जी मेरी थाली है, जो पेट में क्या वो भी निकालो।
वो तो निकलेगा ही, मुझे पहले क्यों नहीं बताया है? साला तेरा गंदा खाना गलती से खा गया, अब तेरे भिखारीपन के कीटाणु मेरे पेट में चले गए तो मेरा क्या होगा?
तुम्हारी बर्बादी
क्या बोला?
सामने। गुरु, माना कि मुंह को खाने की प्रैक्टिस छूट गई है, मगर जबान हिलाकर बात करने की प्रैक्टिस भी छूट गई है क्या?
हाँ,
और क्या, तुम बहुत ऊपर उड़ रहे हो। अरे कौवे को ऊपर उड़ना चाहिए, मगर हवाई जहाज के जितना नहीं, वरना ऊपर जाके पर टूट जाएंगे तो चूहा बन के नीचे गटर में गिर के मर जाएगा।
क्या मतलब?
अरे मतलब ये कि बुढ़िया की बात मान लो, अगर तुम इस शादी से इनकार करोगे तो तुम्हारी हालत मेरी जैसी हो जाएगी। भीख मांगते फिरोगे, गली गली में आवाज लगाओगे, अम्मा अम्मा।
अम्मा अम्मा।
गुरु, खड़े खड़े सपने में भीख मांगना शुरू कर दिया।
हाँ। आ? नहीं नहीं, आ, ये हवा भरी हुई गदेली कहाँ से आ गई?
उठिए गुरु, सरकार, लीजिए पीजिए चाय गर्मा गर्म।
नहीं, मेरे लिए सुबह सुबह गर्मा गर्म चाय, वो भी इतने सम्मान के साथ। वाह भाई लंगड़े वाह, तुम सिर्फ तन के लंगड़े हो, मन में चार चार टांगे हैं तुम्हारी। तुम महान हो, हम तुम्हें सलाम करते हैं।
सलाम मुझे? वो क्यों?
इसलिए कि तुम हमारे लिए गर्मा गर्म चाय लाए। लाओ यार, दो दिन से चाय नहीं पी है मैंने, ला।
गुरु
ये चाय तुम्हारे लिए नहीं है, ये मेरे लिए है।
ऐ?
हाँ, ये मेरा सेक्रेटरी है।
क्या?
जी।
नमस्कार।
क्या रे सेक्रेटरी, हमारे लिए आज का अखबार नहीं लाया? हिंदी?
इंग्लिश का पेपर अब तक मार्केट में नहीं आया, ये हिंदी का अखबार लाया हूँ सरकार।
अच्छा तुम जरा दूर हट के बैठो, हम मजे ले लेके अखबार पढ़ते हैं और चुस्की ले लेके चाय पीते हैं, और चाय पीते वक्त हम सड़े हुए लोगों की शक्लें नहीं देखते। हा?
ये देख, अब तू सिर्फ अखबार पढ़, अखबार पढ़, और पढ़ते वक्त एक भी शब्द गलत बोला ना तो ये डंडा तेरे मुंह में ठोस दूंगा मैं।
तू डरना नहीं, ये बेचारा घरेलू परेशानी से पागल हो गया है। सुबह मैं थोड़ा खाने का ऑर्डर दे रहा हूँ।
क्या बोलता है?
सेक्रेटरी जरा रॉयल होटल जाओ, वहां स्पेशल पराठा, कोरमा और बिरयानी, जितना भी रात का खाना बचा सब लेकर आ जाओ।
ओके सर, तुम्हारे लिए भी कुछ मांग कर ले आऊं?
तेरी तो लंगड़े, तू जाता है या तेरी दूसरी टांग तोड़ दो। अरे ये ठीक हो गया,
ये पार्ट टाइम लंगड़ा है, अभी नाके पे जाके अंधा हो जाएगा।
तू कब अंधा होगा?
कल।
हे राम।
ओ ढीली पैंट, इधर आओ।
क्या है?
ये क्या है?
दस पैसे भीख दिया आपको।
काय के लिए भीख दिया है?
हाँ।
दस पैसा आज के जमाने में गटर में गिर जाए तो गटर उठा के बाहर फेंक देता, तू मुझे दस पैसा भीख में दे रहा है? इससे ज्यादा हम लोग देते हैं। एक रुपये ले मेरी तरफ से, जाके चाय पी लेना और मेरे बच्चों को दुआएं देना जो अभी तक पैदा नहीं हुए। चल चल। फकीरों का स्टैंडर्ड खराब करने चले आते हैं भाई यार, नालायक। कौन है बे?
ए,
अरे गुरु आप आप बिना लाइसेंस के फकीरों की लाइन में क्या कर रहे हैं?
अबे भिखारी, मैं क्या यहाँ भीख मांगने आया हूँ?
तो भिखारियों की लाइन में क्या कर रहे हो? चंदा देने को आए हो क्या?
अरे मेरी बेटी नेहा अंदर गई है, उसे मिलने आया हूँ।
अच्छा, भीख मांगने के वास्ते?
अरे नहीं
ओह वो आ गई।
अरे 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 चौरंगी भैया, ये उंगलियां टेढ़ी कैसे हो गई?
साला, रात को मैं रॉयल होटल में चिकन बिरयानी खाने गया था। चिकन बिरयानी की खुशबू सुनकर एक कुत्ता मेरे पीछे आ गया। मैं भागा, कुत्ता मेरे पीछे भागा, मैं गिर गया और मेरी उंगली में जख्म हो गया।
जल्दी से किसी डॉक्टर को दिखाओ, कहीं ये कुष्ठ रोग या कोढ़ की बीमारी ना हो जाए भाई।
कोड? इरादा क्या है तुम्हारा? इरादा क्या है तुम्हारा?
कुछ नहीं चौरंगी जी,
घर से तो निकाल दिया, अब कोड बताकर गांव से भी निकालने का इरादा है क्या?
नहीं नहीं मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया, कमाल है।
चल, मुझे सिखाता है, तेरे को होगी कोढ़ की बीमारी।
अरे आप ऐसे ही।
तुझे क्या हो गया?
कितना अंधेरा है यार। अरे संभाल के गुरु, रात का समय, ये सांप और बिच्छू पिकनिक मनाने के लिए बाहर निकलते हैं। अरे क्या कर रहे हो? मैं तुम्हारी रखेल पुष्पा थोड़ी हूँ, ठरकबाज। चल। अच्छा एक बात बताओ, ये रास्ता तुम्हारी रखेल पुष्पा के घर की तरफ तो जाता नहीं है, ये आधी रात को तुम मुझे खेत में कहाँ ले जा रहे हो?
ये मेरी चाल का एक पत्ता है, पत्ता।
गुरु, तुम्हारे चेहरे के टेलीविजन पे मुझे शैतान दिखाई दे रहा है।
हम्म
तुम क्या बेमानी की चाल सोच रहे हो?
हम्म आ, बताता हूं।
हाँ?
एक पत्थर तो उठा।
पत्थर?
हाँ, उठाता है या नहीं?
पत्थर का क्या करोगे? जी गुंडा कर दी है, वो पत्थर चलेगा?
हाँ चलेगा।
हाँ जा फिर उठाओ।
मैं उठाऊं?
तो क्या मैं उठाऊं?
नहीं, मुझसे नहीं उठाया जाएगा।
अच्छा, दामाद की पहाड़ जैसी गालियों का बोझ उठा सकते हो, इतने से पत्थर का बोझ नहीं उठा सकते?
अरे उठाता है या नहीं रे, भिखारी क्या औलाद है।
अरे मैं कमजोर भिखारी हूं, मैं दुआओं का बोझ नहीं उठा सकता, ये पत्थर का बोझ मुझसे कहाँ उठेगा? एक काम करो ना, तुम उठाओ ना, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ।
हम्म
जाओ ना, चलो उठाओ ना। ये क्या कर रहे हो? पटका दिया? उठाओ। हाँ लगा दो, शाबाश। हाँ अरे उठाओ तो सही। हाँ हाँ डालो सर इसके नीचे। आई सर सर सर, हाँ ऊपर, आई शाबाश। हाँ हाँ हाँ
ये तो बहुत वजनी है, बहुत वजनी है, बहुत वजनी है।
चलते रहो, थोड़ी देर के बाद वजन नहीं लगेगा,
क्यों?
आदत पड़ जाएगी ना। चलो चलो मैं मदद करता हूँ। हाँ हाँ
ये तू क्या कर रहा है? हा? बोझ मेरे सर पे है और हाथ तू रहा है।
मैं तुम्हारा दुख बांट रहा हूँ। अब ऐसा थोड़ी हो सकता है कि तुम पत्थर भी उठाओ, हाँफने का काम भी करो, इसलिए तुम खाली पत्थर उठाओ, हाँफने का काम मैं करता हूँ। हाँ
बाबूजी,
अरे रवि बेटा, तुम इस वक्त यहाँ? जाओ जाकर आराम करो।
आराम करने की उम्र आपकी है बाबूजी, देखिए कितना खांस रहे हैं। जाइए घर जाकर सो जाइए।
लेकिन नेहा बिटिया को अकेला छोड़कर तुम यहाँ?
एक रात की तो बात है बाबूजी, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, जाइए।
अच्छा।
चक्कर क्या है इसका, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वो तो पागल होना चाहिए या तो। अरे गुरु, गुरु, हाँ, अरे गुरु मर गए। ए, मेरे गुरु मर गए। तुम दूसरे के लिए खड्डा खोदते थे, उसमें खुद गिर के मर गए।
आ,
अरे तुम मरे नहीं अब तक?
मुझे उठा, चल।
सब रोना हराम में गया, छी, सारी मेहनत पानी में गई।
आ, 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 अरे बाप रे, लगता है सत्ते पे अट्ठा मारने से पहले ही मैं मर जाऊंगा।
काश ऐसा हो जाए, मैं तो लड्डू बांटूंगा।
तेरी तो साला मुझे हर वक्त गालियां देता है साला।
नहीं मैं